Hello everyone, welcome back to my channel. आज आप सबके लिए मैं एकदम स्पेशल mava roll की रेसिपी लेकर आई हूँ। हम घर पे एकदम चिकना mawa बनाकर तैयार करेंगे, जैसा मार्केट में मिलता है एकदम वैसा ही, बिल्कुल भी दानेदार नहीं बनेगा mawa और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाएगा। मैंने यहाँ कढ़ाई में 1 लीटर गाय का दूध ले लिया है। आप भैंस का दूध भी ले सकते हैं, लेकिन आप टोन्ड मिल्क ना लें, उससे mawa बहुत कम बनेगा। इसको हम हाई फ्लेम पे बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब तक ये बॉईल होता है तब तक मैंने यहाँ एक बोल ले लिया है। इसमें हम 2 टेबलस्पून अरारोट पाउडर डालेंगे, जिसको कॉर्नफ्लोर भी बोलते हैं। मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएगा। 2 चम्मच अरारोट पाउडर डालने के बाद इसमें 4 से 5 चम्मच मैंने पानी डाल दिया है। पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके इसका हम सिरप तैयार कर लेंगे और यही वो secret ingredient है जिससे mawa बहुत बढ़िया बनकर तैयार होगा। अच्छे से मिलाने के बाद इसको साइड में रख देते हैं। दूध में बॉईल आ चुका है, फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और ये जो मलाई आई है दूध पे, इसको एक कड़छी की हेल्प से हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध पे हमें मलाई नहीं आने देनी है, नहीं तो दाने बन सकते हैं मावे में। और इसको लगातार हमें चलाना है, बीच में कोई और काम नहीं करना है। बस इसको हम हाई फ्लेम पे पका लेंगे 5 मिनट के लिए। और 5 मिनट होने के बाद मैंने यहाँ आधा कप चीनी ले लिया है, जो हम चाय में डालते हैं वही चीनी ली है मैंने, मोटी वाली चीनी ये इसमें मैंने डाल दिया है। अगर टेबल स्पून से देखें तो ये 7 to 8 table spoon है। जो हम खाना खाने के लिए चम्मच यूज़ करते हैं उसी से 7 से 8 चम्मच डाल दिए। इसको हम हाई फ्लेम पे 5 मिनट के लिए और पका लेंगे। ये देखिए दूध में बॉईल आ रहा है, फ्लेम मैंने एकदम हाई कर रखा है, लेकिन अगर आप कड़छी से इसको लगातार चलाएंगे तो दूध बाहर नहीं निकलेगा। बहुत जल्दी mawa बनकर तैयार हो जाता है मीडियम से हाई फ्लेम के बीच में। फिर जो अरारोट वाला मिक्सचर हमने रखा था उसको भी मैंने पूरा डाल दिया है 5 मिनट होने के बाद, और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि पूरा एक साथ डाल दिया है तो लम्स भी बनेंगे, लेकिन बिल्कुल लम्स नहीं बनेंगे। बस इसे लगातार आपको चलाते रहना है, बिल्कुल इसको छोड़ना नहीं है बीच में। और देखना कितना जल्दी ये गाढ़ा हो जाता है। 3 से 4 मिनट इसको पका के मैं आपको दिखाती हूँ। ये 3 से 4 मिनट हो गए इसको पकाते हुए। ये पहले से काफ़ी थिक होने लगा है। साइड में जो मलाई लगती जा रही है उसको हम स्क्रैच करते हुए इसमें मिलाते रहेंगे। और 2 से 3 मिनट और पकाने के बाद इसमें काफ़ी बबल्स आ गए हैं और ये पैन भी धीरे धीरे छोड़ने लगा है। इसको अब हम 2 मिनट तक हाई फ्लेम पे और पका लेंगे। इसको हमें लगातार चलाना है, लास्ट का स्टेज है, बिल्कुल भी लगना नहीं चाहिए ये। और ये देखिए बिल्कुल दाने नहीं बने, एकदम चिकना mawa बना है और क्वांटिटी भी आप देख सकते हैं। 2 मिनट बाद इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये मैंने प्लेट में निकाल लिया। आपको ये थोड़ा पतला लग रहा होगा, लेकिन इसको हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। सर्दियों के मौसम में आप इसे बाहर भी रख सकते हैं। 10 मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए 10 मिनट बाद मैंने इसको फ्रिज से निकाल लिया है और ये एकदम डो की फॉर्म में आ गया है। इसको एक बार हाथ से हम अच्छे से मसल लेते हैं, जैसे आटे को गूंदते हैं उसी तरीके से 30 से 40 सेकंड तक बढ़िया से चिकना कर लेना है। और ये देखिए बिल्कुल दाने नहीं है, एकदम चिकना mawa बनकर तैयार हुआ है।
और अब हम हाथ को ग्रीस कर लेते हैं ऑयल से। हाथ को ग्रीस करके इसको एक बार अच्छे से हम मसल लेंगे और इसकी एक लोई सी हम बनाकर तैयार करेंगे। और अब हम इसका रोल बनाना शुरू कर लेते हैं। थोड़ा सा रोल इसको हाथ में करने के बाद मैंने यहाँ एक प्लेट को ग्रीस कर लिया है ऑयल से। अब इस पर हम रोल बनाना शुरू करते हैं। आप अपनी पसंद से कोई भी शेप दे सकते हैं रोल को। अगर आप ट्रायंगल शेप से बनाना चाहते हैं और बिना दूध के बनाना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। मैंने आप सबके साथ रेसिपी शेयर की है। ये रोल बनने के बाद इसको मैंने 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दिया था सेट होने के लिए, ताकि ये इजीली कट पाए। और इसको फ्रीज़र में सेट करने के बाद इस पर अब हम चांदी का वर्क लगा लेते हैं। आप सिर्फ इसे टूटी फ्रूटी और ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं। ये लगाने के बाद मैंने यहाँ एक नाइफ़ को भी ग्रीस कर लिया है ताकि रोल काटते टाइम बिल्कुल भी स्टिक ना हो। ये देखिए कितना स्मूथली रोल कट रहा है और बिल्कुल भी स्टिक नहीं हुआ है। नाइफ़ भी मैं आपको दिखा देती हूँ। इसी तरीके से सारे रोल तैयार कर लेंगे। और ये रोल्स बनकर एकदम तैयार है। एकदम झटपट बनने वाली रेसिपी है। ज़्यादा इंग्रेडिएंट हमने इसमें नहीं यूज़ किए हैं और बहुत ही जल्दी mawa बनकर तैयार हो जाता है, एकदम मार्केट जैसा ही। रोल्स आप देख सकते हैं कितने लाजवाब लग रहे हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। ऐसी अमेजिंग सी और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.